Good morning student, I am Taruna Rathi, your science teacher. ये आपके साइंस का चैप्टर टेन जो रीड हो चुका था और उसके वर्ड मीनिंग जो मैंने आपको कल करने के लिए दिए थे, तो आई होप आपने ये कंप्लीट किए होंगे। अब उसके आगे नेक्स्ट आपके एक्सरसाइज है जो कि पेज नंबर सिक्सटी सिक्स पे है, तो आप उसको बुक ओपन करेंगे और पेज नंबर सिक्सटी सिक्स निकालेंगे। ओके, उसके बाद में आपके सबसे ऊपर लिखा हुआ है fill in the blanks by choosing the correct word from the word bank. नीचे अपने ऑप्शन दिए हुए हैं एक बॉक्स में, तो उस बॉक्स को देख के आपको इसमें से ऑप्शन भरने हैं जो मैं आपको यहाँ पे समझा रही हूँ। फर्स्ट वाला है all of us live in our house, सभी जने अपने साथ घर में रहते हैं। विद अवर यानी सभी जने जब घर में रहते हैं तो वो कौन से क्या हो जाते हैं, फैमिली मेम्बर होते हैं। तो सभी जने यानी सभी फैमिली मेम्बर हमारे साथ हमारे घर में रहते हैं। तो इसमें family member F A M I L Y family, M A M B E R S family members, जो आपको यहाँ पे फर्स्ट वाले में फिलअप करना है। ओके, नेक्स्ट है आपका second number, a house protect us from, जो एक घर होता है वो हमारे किस किस चीज़ों से बचाव करता है। तो इसमें अपने ऑप्शन दिए हुए हैं सन एंड रेन, सूर्य और बारिश। वैसे otherwise heat, cold and rain, sun, enemies, animals, इन सबसे होता है। यहाँ पे ऑप्शन में आपके सन और रेन दिया हुआ है, तो आपको यहाँ पे सन और रेन फिल करना है। थर्ड नंबर पे है आपके we wear fill up to our to cover our selves. अपने आप को अपन जब कवर करते हैं तो किससे करते हैं, तो क्लोथ से करते हैं। तो अपन क्लोथ पहनते हैं अपनी बॉडी को ढकने के लिए। तो इसमें थर्ड नंबर पे आपको लिखना है C L O T H E S clothes. Next है आपका we wear fill up in the rainy season to prevent our feet from the becoming wet. यानी आप जब रेनी सीजन होती है तो अपने पाँवों को, पैरों को बचाने के लिए, पानी से बचाने के लिए अपन क्या पहनते हैं रेनी सीजन में, गम बूट्स। क्या पहनते हैं? तो जो ऑप्शन आपका यहाँ पे ऑप्शन लिखा हुआ है G U M B double O T S gum boots, तो आपको वो यहाँ पे फिल करना है। नेक्स्ट है आपका वूल इज ऑब्टेन फ्रॉम, जो वूल होती है वो किससे मिलती है, वूल यानी ऊन। तो ऊन जो है हमको शिप से मिलती है। तो शिप की जो ऊपर जो आपको दिखता है ना वाइट वाइट, उसी से ऊन मिलती है। तो यहाँ पे आपको शिप लिखना है। सेकंड नंबर आपका है राइट देन, ये फर्स्ट वाला तो आपको कॉपी में करना है, सेकंड वाला आपको बुक में ही भरना है। नेक्स्ट है आपका write the name of the room where do this, यानी ऐसे ये जो चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है, जो पिक्चर्स दिखाई दे रही है, इनके रूम लिख रहे हैं कि कौन कौन से रूम में होते हैं। तो फर्स्ट वाला है आपका, एक लड़की देखो पढ़ाई कर रही है, तो ये स्टडी रूम हो जाएगा आपके यहाँ पे S T U D Y study, S T U D Y study room, R double O M room. Next सभी जने एक साथ सोफे पे बैठ के पिक्चर देख रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, तो वो ड्राइंग रूम हो जाता है।
जिसकी स्पेलिंग यहाँ मेंशन की हुई है D R A W I N G drawing R double O M room, drawing room. Next है आपका जो एक लड़का देखो नहा रहा है, तो अपन नहाते कहाँ पे है? बाथरूम में, तो B A T H R double O M bath room. और नेक्स्ट है यहाँ पे देखो खाना बन रहा है, तो खाना कहाँ पे बनता है? किचन में, तो K I T C H E N, K I T C H E N. तो ये आपको यहाँ पे बुक में ही फिल करना है और फर्स्ट वाला जो फिलअप है वो आपको कॉपी में नीट एंड क्लीन वर्क करना है। बाकी इसके क्वेश्चन आंसर है मैं आपको नेक्स्ट डे करवाऊंगी। आज के लिए इतना ही। आई होप आपको ये समझ में आया होगा और आप इसको समझ के ही करेंगे। Thank you, have a nice day.